नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं 12, 13 और 14 अगस्त के आपकी राशी के माहा राशी फल के बारे में। और इन शबी का शुराब की राशी उपर क्या होगा। किन-किन चैनों को लेकर याश में आपको शाह उतने नहीं होगा। और आकर कौन-कौन शुकारी आपके लिए भागी शाले होंगे। याश में आपका लवलाइब के शरहेगा। श्वास के साहरेगा। के रिड़ के शर लेगा। आरतिक जिती और धन को लेकर सितियां के से वह तो दोंगे। इन शबी की महत्तपुन जान कर देंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुली मिशना करें। और शुरूश लेकर अन्त तक जरूर देखें। वीडियो के इंत में बहुत अच्छे उपाई हैं। ज जान लेते हैं के श्थी के बारे में। शब्से पहले, दोस्तों 12 अगस्त के बात करें को इस दिन गुरूबवार का दिन रहेगा। शुकलавaj के चेत्रुतीतितिती रहे आगी और उत्तर भागुली नाम दोस्ते वकितने नियुकडी बाथ तो स्रोबार्शी वह रहेगा उसके प्रांते शाथ दिनेनाव की योग हो रहेगा एसी आप हम्हार ये कोई जारबाश्फन कारियों केruktों स्ट। दोशल दोश्मे रहे इस दिन दोबर के डोज को 6व मिड़ें दो छाम के दोस्तों इन दिन शूग नाम का योग रहेंगे जो कि बहुत ही मैत पूनों के रावकल कर शुबा के 10 बचकर 25 मिट चले कर दोपार के 12 बचकर 31 मिट रहेंगे और दोस्तों जन्मा कन्या को प्रांद तूला में गोशर कर जाएंगे वे दोस्तों आकरी दिन 14 अगस्त की बात तो शनीवार का दिन होगा शूल बच के शचेती थी और चित्रा नाम के नर्शत के शाह थी इस दिन शूल नाम का योग रहने वाले हैं और आकरी दिन में जो योग होंगे बहुत दिलाब करेंगे रावकल के शुबा के 9 बचकर 18 मिट शिरे कर शुबा के 10 बचकर 25 मिट रह शमे सोच बहुत ही शकार्तमग रहेगी लेगे शावित होंगे शत्र टिक नहीं पाएंगे दोस्तों भाद याख दोस्तों धार्मी यात्रा या फिर माध्यम से कोई धार्मीक कार्य यश्मेल पूर्ण होगा जमिन जयादात के मावंवों में यश्में आपको शफलता मिले दोस्तों आपको मेहनत करने के लिए तयार रहना चाहिए दोस्तों आने वाला ये शमे क्योंकि शनी आपके अभ्यास अस्तान में हैं दोस्तों भाई बहनों का शयोग तो मिलेगा ही प्रंतु विवाद भी शंबव है विशेश कर बड़े भाईशे शन्तान और गर्वती माईलावें के लिए यस में थोड़ा पर्तिकूल रहेगा वह दोस्तों इन दीनों में आपको प्रष्तिती से लड़ना भी पर सकता है दूसरे की मदद करें शूलाभ भी दें लेकिन किसी भी श्तिती को इस तरह आने नौ दें जिसमें आपका अपना नुक्सान होने लगे अपनी जरुरतां की और ध्यान देना नौभूने किसी भी प्रस्तिती में खुद के हितों को अंदेखा नौ करें दोस्तों यश्य में अपने मन की आवाज अवश्य सुने यदि कोई बात आपको उचित नौ लगे तो उचित टालने की यश्य में आप प्रयाश करें वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी करियर को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्य में करियर में आपको कुछ लाब मिलने की प्रस्तियों का निर्मान हो सकता है दोस्तों यश्टों में यदि कारवार विस्तार गती पकड़ने लगे तो दोस्तों आपको तुछ सहास एवंग किसी को धन उदार देने से बचना चाहिए अनिता आप लाप से वंचित रह सकती हैं दोस्तों यश्टों में आपकी लव लाइप को लेकर बात करें तो दोस्तों आपके जवन साती से आपके संबंद काफी बैतर होंगी लेकिन आपके शुसुराल पक्ष और आपके परिवार के बीज में कुछ कासुनी यश्टों में हो सकती है दोस्तों ऐसे योग बन रहे हैं ऐसे में आपको इस्तिती को शमालने के आवशक्ता होगी दोस्तों यश्टों यश्टों में रिस्तों के लिए दिन सकार्तमग भी रहेगा आपको शाती के साथ अपने भावनाओं को सेर करने का श्मी मिलेगा दोस्तों आपने शादी के साथ विनमर वैवार करें अपने वहानी पर यश्मे मदुता लाएं इसे दोस्तों आपका प्रेम जिवन और भी शकार्मक दिश्टी के और बढ़ेगा वह दोस्तों हेल्थ को लेकर अगर बात करें तो यश्मे पाचन तंतर से जुड़ी कुछ समस्या हो सकती है लिक्विड डाइट ज़ादा ले दोस्तों यश्मे आपको स्वास के मोर्चे पर किसी भी बड़ी दिकत का समरा नहीं करना पड़ेगा दोस्तों यश्मे आपकी जोन में कुछ अलग और असाधारन करके बताने के चाप परवल बनेगी दोस्तों यश्मे पूरे आपका जो मूड है बहुत ही अच्छे तरह के से काम करेगा दोस्तों आपका उच्छा यश्मे आपको सफलता का सोपान पार कराएगा गर आपके पक्ष में हैं इसलिए दोस्तों यश्मे चुनोती शिवकार करने से इनकार नो करने के लिए गनेश जी कहते हैं वह दोस्तों यश्मे आपकी वित्तिस्ति यानि धन को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मे कारियाले में कारिको शमालने में आपके दोबरा दिखाई गई अद्भुत प्रधिभा की शाहर ना हो सकती है कारियों को परतिबंद करने के मामलों में आप माहिर रहेंगे दोस्तों यश्व में हलांकि गिनेश जी का सुजाव है कि आपको निदले लेने के दोरान सभी नफे नुकसान को ध्यान में रखना चाहिए दोस्तों यश्व में आपकी पारवनेज़ जीवन की बात करें तो दोस्तों यश्व में आप शांती पुर्ण जगहों में शाम बिताने का निस्य करेंगे किसी एक प्यरी के शात समय बिताना अनंद या अनुभति होगी एक समान्जे से पूर्ण शाम आप दोनों को एक दुसरे की करीब रखने में आप यस्ट में सक्चम होंगे आपको अधिक धन अर्जित करने के लिए गरफ प्रेडित भी करेंगे कड़ी मेहनत की काम किये भी न आप यस्ट में थकान महसुस कर सकते हैं तुस्तों यस्ट में अच्छा भोजन खाएं अच्छी तरह सोयें और अपनी उर्जा के यस्टर को बनाई रखने के लिए गहराई से सांस लें अपने शरीर पर अवस्यक बोज डालने से यसमे बचें शरीर को तरवताजा रखने के लिए बस आराम करिए तुस्तों यस्ट में आप सांत और तनाव रहित रहें ऐसा लगता है कि आप चानते हैं कि लोग आपसे क् विए यसमे अपने खर्चों को बहुत ज्यादा बढ़ाने से आप बचें अब भाँन काशने आपको प्रॉटसाहन देगा लेकिन छोटी-मोटी बातों पर आपास होनेसे यसमे आप बचें क्योंकि इससे आपके हितों को नुकसान पोचेगा दोस्तों अजानक किसी से रो करते हैं दोस्तों यश्मी प्रोपकार और समाजी कारेव आपको आक्रिशित करेंगे अगर आप एसे अच्छे कामों में थोड़ा समय लगाएं तो कापी शकार्पक बदलाव ला सकते हैं यह दिन आपकी जिवन साथी का बहतरिन पहलू आपको दिखाने वाला है दोस्तों य याश में आपको कौन से उपाहिं को करना चाहिए दोस्तों बुद्वार के दिन भगवान श्री गनेश जी का दिन होता है अगर दोस्तों आपका बुद्ध कमजोर है तो दोस्तों आपको हरे रंग से नाता जुड़ना होगा दोस्तों बुद्वार को शाबुत मूंग की दाल का दान करें लेकिन दोस्तों याद रखिए कि उसका शिवन ना करें यह आपके लिएश्य को अधिक जनकारे के लिए चैनल को भी सबस्क्काइब करें वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें शेएर करें धन्यवाद